2022 में बड़ी बड़ी खबरें आ रही थी कि GoAir 2021 में तो रीब्रांडिंग हो गई है, गो फर्स्ट आईपीओ लाने वाली है, और आज आ रहा है कि इन्होंने इंसॉल्वेंसी प्रोसीडिंग्स के लिए फाइलिंग कर दी है, यानी बेसिकली ये खुद को बैंकरप्ट डिक्लेयर करवाना चाहते हैं, हम हो गए दिवालिया। एक साल पहले आईपीओ से लेके आज ऑलमोस्ट बैंकरप्ट, तीन दिन इनके प्लेन्स कैंसिल हैं, सारे प्लेन जमीन पे रहेंगे, क्या हो गया ऐसा? और ब्रॉडली हर साल एक airline bankrupt क्यों हो जाती है, क्या प्रॉब्लम है इस इंडस्ट्री का? आज इस वीडियो में समझते हैं हर साल नियम से एक airline bankrupt क्यों हो जाती है। तो जानेंगे ये सब कुछ और बहुत कुछ इन पीके बोला। वो काट दे, पीने तो दे।
One of the most encouraging stories in India's
Go first flight for tomorrow or day after. Here's some news for you.
Says sources say that since the operations have taken an abrupt hit.
That is, that Go First Airlines have decided to ground.
अब हमने देखा कि लेट मिस्टर राकेश झुनझुनवाला ने भी लास्ट ईयर अपनी airline शुरू की, जेट एयरवेज को भी नए इन्वेस्टर्स मिले हैं, रिवाइवल का प्लान है। अब हर साल airlines डूबती भी हैं लेकिन नई airlines आती भी हैं, तो इतना लोग एक्साइटेड क्यों रहते हैं airlines खोलने के लिए जब लोग इसमें डूबते हैं? इसका बिगेस्ट रीजन ये डेटा। India में ना पिछले कुछ सालों में airline सेक्टर ने ग्रो किया है 15% सी ए जी आर से, यानी 15% हर साल ट्रैफिक बढ़ा है, ज्यादा लोगों ने ट्रैवल किया है, और ये अगले कई सालों तक इसी रफ्तार से ग्रो करने का एस्टिमेट है। तो हर कोई इस ग्रोथ का फायदा उठाना चाहता है। इनफैक्ट रफली 50% जो पैसेंजर्स होते हैं ना एक प्लेन में, वो फर्स्ट टाइम पैसेंजर्स होते हैं। तो सोचिए हर रोज लगभग 70-80 लोग हर फ्लाइट में पहली बार ट्रैवल कर रहे हैं। तो India की ना एयर ट्रैवल की जो ग्रोथ पोटेंशियल है वो फिनोमिनल है, हर कोई इसको लेके बहुत एक्साइटेड है। तो फिर हर साल airlines डूबती क्यों है? चार कारण। पहला कारण, हम लोग बहुत ज्यादा प्राइस सेंसिटिव हैं। हम वो टिकट लेते हैं, ज्यादातर लोग, हर कोई नहीं, ज्यादातर लोग वो टिकट लेता है उस airline का जो उस दिन सबसे सस्ता दे रही है। मैं ज्यादातर वो टिकट लेता हूं जो airline सबसे सस्ता दे रही है उस समय। अगर मुझे सुबह जाना है तो सुबह 3-4 फ्लाइट्स हैं, जो सबसे सस्ती है वो ले लो, एक घंटा आगे पीछे भी हो गया तो सामने वाले को बोल देंगे लेट आ रहे हैं। तो हम सबसे अच्छी airline में ट्रैवल नहीं करना चाहते ज्यादातर समय, हम सबसे सस्ती airline में ट्रैवल करना चाहते हैं। हम उसका माल लेंगे जो हमको सबसे सस्ता देगा। हम जिंदगी में और कोई चीज ऐसे नहीं खरीदते। हम सबसे सस्ता फोन नहीं खरीदते, हम सबसे सस्ता टी शर्ट नहीं खरीदते, सबसे सस्ती घड़ी नहीं खरीदते, हम सब सबसे सस्ता फ्लाइट टिकट खरीदते हैं।
तो airlines कमाएगी कैसे? दूसरा, कई चीज़ें ऐसी होती हैं जो हम सबसे सस्ती और खरीदते हैं। मान लो सीमेंट, लगभग सबका एक जैसा है, ईंट, रेती, गिट्टी, हम जो सस्ता दे दे उससे ले लेते हैं। लेकिन वैसे में वो अपना कॉस्ट, वो अपना प्रॉफिटेबिलिटी जनरेट करता है cost control करके। एयरलाइन की मेजर कॉस्ट क्या है? फ्यूल। पेट्रोल प्राइस में एयरलाइन का कोई कंट्रोल ही नहीं है। सीमेंट प्लांट वाला तो ना लाइमस्टोन के पास अगर फैक्ट्री डालेगा तो उसका ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बचेगा रॉ मटेरियल का, वैसा रियल वर्ल्ड में नहीं हो पाता, तो वो अपनी कॉस्ट वहां नहीं बचा पाता। तो ये एक ऐसी industry है जहां ना कॉस्ट मैं कंट्रोल कर सकता हूं, ना कस्टमर से मनचाहा प्राइस ले सकता हूं, तो मैं प्रॉफिट में आऊंगा कैसे? और इस एक प्रॉब्लम के कारण ना दुनिया की सत्तर परसेंट airlines लॉस में चलती हैं और कई सारी हर साल डूबती रहती हैं, और यही सिलसिला चलता रहेगा। अब ऐसे में अगर किसी एयरलाइन को प्रॉफिटेबली ग्रो करना है इंडिगो की तरह, तो वो कैसे ग्रो करेगा? और GoAirlines में ना यही प्रॉब्लम आई। दोनों इंडिगो और गो एक साथ सेम ईयर में चालू हुए थे, लेकिन इंडिगो काफी गो कर गया, गो गो ही नहीं कर पाया। अच्छा था ना, लेम था, लेकिन ठीक है। पहला इंपॉर्टेंट फैक्टर एक एयरलाइन की ग्रोथ में, टाइम स्लॉट्स। किसके पास सबसे अच्छे टाइम स्लॉट्स हैं? अगर दिल्ली से मुंबई का ट्रैफिक अर्ली मॉर्निंग से सात से नौ के बीच है और फिर शाम को वही लोग जब रिटर्न आ रहे हैं, अगर बिजनेस ट्रैवल है इन दोनों शहर के बीच, तो सात से आठ के बीच, अगर ये पीक टाइम है, उस समय किसकी कितनी फ्लाइट्स हैं। अब किसकी कितनी फ्लाइट्स हो सकती हैं वो डिपेंड करता है एयरपोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर में, किस टर्मिनल में कितने गेट्स खाली रहते हैं, कितने प्लेन्स की पार्क करने की जगह है, उस समय जनरल आसमान में कितने प्लेन्स उड़ रहे हैं, तो एक और प्लेन उस समय उस एरिया में उड़ पाए, इसकी स्पेस है कि नहीं, बहुत सारे फैक्टर्स वहां पे आते हैं। अब अगर आपको अच्छे स्लॉट्स चाहिए तो आपको वो कैसे मिलेंगे? अगर आप एक नई एयरलाइन हो, आप इस स्थिति में रहो कि जैसे ही कोई एयरलाइन डूबे उसके प्लेन ग्राउंडेड हो जाए, जैसे कुछ साल पहले सहारा के हुए, उससे पहले एयर डेकन के हुए, उसके बाद किंगफिशर के हुए, अब जेट के प्लेन ग्राउंडेड है, तो आप इस स्थिति में रहो कि आप एयरपोर्ट अथॉरिटी या एयरलाइन अथॉरिटीज को बोल सको कि हमारे पास चार प्लेन खाली है, इसकी जगह लेने के लिए। वो ट्रैफिक जिसको आदत है सुबह नौ बजे मुंबई से दिल्ली जाने की, उसके लिए हमारे पास चार खाली प्लेन्स हैं और अब हम वहां प्लेन्स चलाएंगे। और उस समय फिर एविएशन मिनिस्ट्री सोच सकती है कि हाँ प्लेन्स तो इनके पास तो प्लेन्स हैं, वैसे ही टिकटों के दाम बहुत बढ़ गए हैं क्योंकि पिछले एयरलाइन बैंकरप्ट हो गई, इनको दे दो वो स्लॉट। तो वो किसी एयरलाइन के बैंकरप्ट होने का फायदा उठाने की स्थिति में आप होने चाहिए, तो आपको बेस्ट स्लॉट्स मिलेंगे। जिसके स्लॉट्स बेस्ट होंगे उसका प्लेन ज्यादा भरा हुआ चलेगा, आपका प्लेन फुल रहेगा, तो आप प्रॉफिट कमा सकते हो, क्योंकि आपके प्लेन को तो उड़ना ही है। अब वो आधा खाली जाएगा तो आपका लॉस ज्यादा होगा, लेकिन अगर आपकी सारी टिकट्स बिक जाएंगी तो आपको पर टिकट अगर पाँच पाँच हज़ार रुपए और मिल रहे हैं और एक इंसान को उड़ाने का खर्चा दो हज़ार है, तो आप तीन हज़ार पर टिकट बचा रहे हो after your break even point. और वो ब्रेक इवन airlines का आता ही जब प्लेन अस्सी परसेंट भर जाए तब। तो आपको चाहिए कि मेरा प्लेन नाइंटी परसेंट या हंड्रेड परसेंट कैपेसिटी पे चले अगर मुझे प्रॉफिट कमाना है। उसके लिए आपको बेस्ट स्लॉट्स चाहिए। अब आपको कंटिन्यूअसली अगर बेस्ट टाइम स्लॉट्स चाहिए तो आपको अपने प्लेन्स लगातार बढ़ाने पड़ेंगे ताकि कोई airline bankrupt हो और आप उसका स्लॉट ले सको। तो आपके पास फ्लीट होनी चाहिए। यानी airline एक ऐसा बिजनेस है जिसमें आप ईजी नहीं चल सकते। जैसे कई बिजनेसेस होते हैं ना, हमको तो चार ही ब्रांचेस डालनी है, हम चार ब्रांच से जितना कमा रहे हैं उतना चलेगा। Airline में या तो आप डूबोगे या आप ग्रो करोगे। अगर आपको सस्टेन करना है तो ग्रो करते जाना जरूरी है, बेस्ट स्लॉट्स को लेते जाना जरूरी है ताकि आपका प्लेन ज्यादा भरा हुआ रहे और दूसरे airline को स्पेस ना मिले आपके प्लेन्स के बीच में एक और प्लेन डालने का। इसको मैं समझाऊंगा आगे। तो बेसिकली airline बिजनेस अगर सर्वाइव करना है तो कंटिन्यूअसली ग्रो करते रहना है। पहली गलती गो से यही हुई, उन्होंने ग्रो ही नहीं किया। तो जहां आज इंडिगो के पास 300 प्लेन्स हैं, गो के पास 50 प्लेन्स हैं, वन सिक्स्थ, जिसमें से भी उनके 20 प्लेन जमीन पे हैं क्योंकि इंजन के पुर्जे अवेलेबल नहीं है, तो 30 प्लेन्स हैं जो उड़ रहे हैं और इंडिगो के 300 से ज्यादा प्लेन्स उड़ रहे हैं। 10 गुना बड़ी हो चुकी है इंडिगो GoAir से। सेम ईयर में दोनों airlines स्टार्ट हुई थी। छोटी airline की इस industry में कोई जगह नहीं है। इसको मैं एक और एग्जांपल समझाता हूं कि कैसे छोटी airlines मरती चली जाती हैं। अभी पिछले साल अकासा एयरलाइन लॉन्च हुई, तीन प्लेन से उन्होंने शुरुआत की, तीन रूट्स उन्होंने कवर किए, मुंबई बैंगलोर था, अहमदाबाद बैंगलोर था और एक और कोई रूट था जहां तक अगर मैं सही हूं। अब उनके पास तीन प्लेन है, यानी तीन प्लेन्स उनकी हंड्रेड परसेंट कैपेसिटी है। इंडिगो के पास तीन सौ प्लेन्स है, जिसमें से दस परसेंट प्लेन हमेशा रिजर्व में होते हैं। इंडिगो ने क्या किया, मान लीजिए अकासा की एक प्लेन है अहमदाबाद से बैंगलोर सुबह नौ बजे की। इंडिगो ने क्या किया, एक प्लेन नया शुरू कर दिया अहमदाबाद से बैंगलोर सुबह आठ पचास, एक प्लेन शुरू कर दिया सुबह नौ दस, यानी आठ पचास से नौ दस के बीच बीस मिनट में अब तीन नए प्लेन अवेलेबल थे अहमदाबाद से बैंगलोर जाने के लिए। अब रातों रात तीन प्लेन यानी पांच सौ लोग एक्स्ट्रा तो अहमदाबाद से बैंगलोर जाएंगे नहीं, इतने ज्यादा लोग एकदम से तो बढ़ने नहीं वाले, यानी क्या होगा, प्लेन्स खाली चलने लगेंगे। प्लेन्स भरने के लिए airlines और टिकट प्राइसेस गिराएंगी। अब दोनों ही केसेस में, चाहे आपको टिकट प्राइस गिराने पड़े चाहे आपके प्लेन खाली जाए, लॉस सारी airlines को होगा, इंडिगो को भी होगा, अकासा को भी होगा। लेकिन इंडिगो को के पास 300 प्लेन्स हैं, उसमें से उसके दो प्लेन्स में लॉस हो रहा है। और ये मैं प्लेन्स की बात कर रहा हूं, एक प्लेन एक दिन में अलग-अलग सेक्टर भी कवर कर सकता है, लेकिन अभी हम मान लेते हैं कि एक प्लेन एक बार में एक ही रूट पे जाता है। तो इंडिगो के दो प्लेन बिजी हो गए, आठ पचास वाला और नौ दस वाला, और दोनों प्लेन पे उसको लॉस हो रहा है। लेकिन इंडिगो हो सकता है बाकी 290 प्लेन से प्रॉफिट कमा रहा हो।
अकासा को उस प्लेन से हंड्रेड परसेंट लॉस हो रहा है और उसके टोटल तीन ही प्लेन है। अगर इंडिगो ऐसा उसके तीनों रूट के में कर दे, अपने छह प्लेन लगा दे कि यार बस लोगों को सस्ते में टिकट दो, ट्रैवल करवाओ, ये देखो कि वो हमारे ही प्लेन से ट्रैवल करे, एकदम सस्ते प्राइसेस रखो, कोई बात नहीं अगर 300 में से छह प्लेन लॉस में, हम बाकी से प्रॉफिट कमा लेंगे। अकासा के पास तीन ही प्लेन है, उनको तीनों प्लेन में लॉस होना चाहिए। अगर ऐसा होने लगे तो अकासा को नई फंडिंग नहीं मिलेगी इन्वेस्टर्स से नए प्लेन्स खरीदने के लिए। अगर वो और प्लेन्स नहीं खरीदेगी तो उसको बेस्ट टाइम स्लॉट्स नहीं मिलेंगे। अगर उसको बेस्ट टाइम स्लॉट्स नहीं मिलेंगे, उसका प्लेन भरा हुआ नहीं चलेगा, उसको लॉसेस कवर करने के लिए टिकट प्राइसेस बढ़ाने पड़ेंगे। टिकट प्राइस अगर वो बढ़ाएगा, लोग और कम लेंगे, और उस समय अगर इंडिगो आके अपने प्लेन्स का प्राइस और सस्ता कर दे तो धीरे धीरे करके वो अकासा को मार देगा। तो airline industry is a brutal industry, इसमें बहुत ग्रोथ आने वाली है, लेकिन ये बहुत ब्रूटल है। जो airlines हैं भी, स्पाइस जेट, उसकी हालत भी बहुत अच्छी नहीं है। एयर India को मजबूरी में सरकार को बेचना पड़ा, और अब बेसिकली दो मेजर प्लेयर हैं, टाटा ग्रुप और इंडिगो। टाटा ग्रुप भी क्यों? क्योंकि उनका ओवरऑल अदर बिजनेसेस से इतना कैश फ्लो आता है कि उनके लिए एक छोटा बिजनेस है, तो वो इसमें लॉसेस सस्टेन कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि एयर India लेने के बाद टाटा भी इसको प्रॉफिट पे ला पाया, लेकिन उनमें लॉसेस सस्टेन करने की क्षमता है। ये India में कितने घरानों के पास है? एक, दो, तीन, अदानी, अंबानी, रिलायंस, बस। क्योंकि एयरलाइन में जब लॉस होते हैं तो बहुत लॉसेस होते हैं, तो इसको बहुत सारे ग्रुप्स सहन नहीं कर सकते। शायद ये तीन घराने सहन कर सकते हैं, इसके अलावा कोई सहन भी नहीं कर सकता। तो बहुत ब्रूटल बिजनेस है। आई थिंक GoAir के साथ जो एक बिग प्रॉब्लम हुई कि जब जब मौका मिला, जब जब ये दूसरे airlines फेल होते गए, उन्होंने उस मौके का फ़ायदा उठा के ग्रो करके डोमिनेटिंग पोजीशन में वो आने की उन्होंने कोशिश नहीं की। प्राइसिंग और टाइम स्लॉट के अलावा वो ये कि आप कितना ऑन टाइम चलते हो, आपका ऑन टाइम परफॉर्मेंस कितना अच्छा है। जो बिजनेस ट्रैवलर है, अगर वो नौ बजे की फ्लाइट से दिल्ली जा रहे हैं, जो ग्यारह बजे लैंड होगी मुंबई से, तो उनकी बारह बजे की मीटिंग है, उनको पहुंचना ही है, उनको ऐसी एयरलाइन चाहिए जो ग्यारह बजे लैंड हो जाए। और GoAir अभी तो नहीं, लेकिन कुछ साल पहले तक इस मेट्रिक पे भी काफ़ी स्ट्रगल करता था। अब ये एक एफिशिएंसी की बात है कि आपका ग्राउंड स्टाफ कितना एफिशिएंट है, आपका कैबिन क्रू कितना एफिशिएंट है, कितना जल्दी वो प्लेन का टर्न अराउंड टाइम रिड्यूस कर पाता है। इसके लिए ज़रूरत होती है एक बहुत ही सेटिस्फाइड और मोटिवेटेड स्टाफ की। अब अगर सबको पता है कि एयरलाइन ग्रो नहीं कर रही है, कंपनी के एम्प्लॉयज़ को, फ्लीट को, स्टाफ को पता है कि ये कंपनी ग्रो नहीं कर रही है, इस पे डेट भी है, लॉसेज में भी है, तो वो इनसिक्योर फील करते हैं। अगर वो इनसिक्योर है तो वो मोटिवेटेड नहीं रहेंगे अपनी बेस्ट एफिशिएंसी से काम करने को लेके। वहीं इंडिगो में एवरी एम्प्लॉय सीज कि कितनी तेज़ी से कंपनी ग्रो कर रही है, प्रॉफिट पे है, सस्टेनेबिलिटी का प्रॉब्लम नहीं है, तो they feel secure and although they are overworked, बहुत ज़्यादा काम कराते हैं। आप कभी भी अगर पूछोगे इंडिगो के किसी स्टाफ से तो they are always overworked, लेकिन एटलीस्ट जॉब सिक्योरिटी है कि कल को कंपनी डूब नहीं जाएगी। तो आई थिंक इन कारणों के कारण GoAir कंसिस्टेंटली स्ट्रगल। उन्होंने एक लास्ट अटेम्प्ट किया था खुद को रीब्रांड करने का, GoAir से गो फर्स्ट।
कंज्यूमर की आंखों में <laughs> ज़्यादा फ़र्क नहीं है। मुझे पता नहीं इतना खर्चा क्यों किया वेबसाइट फिर से बनाने में, प्लेन्स को रीपेंट करने में। उनका एम था कि एक अल्ट्रा लो कॉस्ट airline लेके आएंगे। अल्ट्रा लो कॉस्ट मतलब अभी जो चीज़ें हमको फ्री में मिलती हैं, हालांकि हालांकि हार्डली कोई चीज़ फ्री में मिलती है, लेकिन अभी जो चीज़ें मिलती हैं, जैसे अगर आपको चेक इन लगेज करना है तो अभी वो फ्री है, चेक इन लगेज का एक्स्ट्रा पैसा ले लेंगे। अगर आपको boarding pass self check in counter से भी प्रिंट आउट चाहिए तो उसका एक्स्ट्रा पैसा, हर चीज़ जो आज बची कुची चीज़ें फ्री में उसका भी पैसा लो, लेकिन बेयर टिकट का प्राइस और कम रख दो। तो अगर किसी का चेक इन बैगेज नहीं है तो उसको टिकट और 200, 400, 500 रुपये सस्ती दे दो। तो उनका प्लान था अल्ट्रा लो कॉस्ट airline लाने का, लेकिन मुझे पता नहीं क्या हुआ, क्योंकि एयरपोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर भी सपोर्ट करना चाहिए उस चीज़ को, एविएशन मिनिस्ट्री भी माननी चाहिए, कुछ रेगुलेटरी या इंफ्रास्ट्रक्चर इश्यूज आए होंगे, वो प्लान कभी चल नहीं पाया। और ऐसे में GoAir बहुत डिफिकल्टी महसूस कर रहा था खुद को स्पाइस या इंडिगो से डिफ्रेंशिएट करने में, बाकी लो कॉस्ट airline से डिफ्रेंशिएट करने में। और यूजुअली कस्टमर्स में मैं देखता था कि कोई GoAir तभी प्रेफर करेगा जब वो लास्ट ऑप्शन है, बाकी फ्लाइट्स उस समय है नहीं, कमी फ्लाइट्स हैं या सोल्ड आउट है बाकी फ्लाइट्स, मजबूरी में ही किसी का भी वो फर्स्ट चॉइस नहीं था। और अगर आप रेगुलर बिजनेस ट्रैवलर्स के फर्स्ट चॉइस नहीं हो तो आपको बेयर मिनिमम ट्रैफिक नहीं मिल पाता जो airline को चलाने के लिए ज़रूरी है। अब एक लास्ट चीज़ इस वीडियो में ये आती है कि airline ट्रैफिक में तो बहुत ग्रोथ आने वाली है, इसको कैसे प्ले कर सकते हो कि देखो airline ट्रैफिक में ग्रोथ आने वाली है ये हम सबको पता है, तो आप कोई ऐसी IT company में इन्वेस्ट कर लो जो कि airline को IT software support देती है। अब क्या होता है, airline डूबेगी तो इस कंपनी को भी लॉस होगा, लेकिन जब airline डूबती है और आप airline में इन्वेस्टेड हो ना तो आपका शेयर हंड्रेड परसेंट डूब जाता है। इस केस में क्या होगा, एक सॉफ्टवेयर कंपनी बीस airlines को सर्व करती है, एक airline डूबी भी तो मेरा फाइव परसेंट लॉस हुआ, लेकिन ओवरऑल airline industry में पंद्रह परसेंट ग्रोथ है और मैं अगर एक airline को सर्व करने वाली सॉफ्टवेयर कंपनी हूं तो मेरी ग्रोथ भी पंद्रह परसेंट की होनी चाहिए। इसके अलावा आजकल ना मैं देखता हूं कि लाउंजेस कैसे भरे हुए होते हैं, कोई भी एयरपोर्ट लाउंज चले जाओ भरा हुआ होता है। अब देखो अगर airline ट्रैफिक बढ़ेगा तो एयरपोर्ट ट्रैफिक बढ़ेगा, तो लाउंज में लोग ज़्यादा जाएंगे। बैंक वैसे भी लाउंज एक्सेस वाले कार्ड आजकल बहुत बांट रहे हैं। By the way, lounge access अगर आपको चाहिए और आप अपने लिए कोई बेस्ट क्रेडिट कार्ड ढूंढ रहे हो तो आप select dot finology dot in जाओ, India के बेस्ट क्रेडिट कार्ड्स आप कंपेयर कर सकते हो। इनफैक्ट सिलेक्ट का जिनी ना, आप अपना यूज केस बताओ, आपको फूड पसंद है, ट्रैवल पसंद है, क्या पसंद है, उसके हिसाब से आपको बेस्ट क्रेडिट कार्ड रिकमेंड भी कर देगा और आप अगर उसी वेबसाइट से अप्लाई करते हो तो आपको कुछ रिवॉर्ड्स भी मिलने वाले हैं। Link in description. तो मैं बात कर रहा था कि अगर एयरपोर्ट ट्रैफिक बढ़ेगा तो लाउंज में भी ट्रैफिक बढ़ेगा।
और India में एक कंपनी है जो बेसिकली India के 96 परसेंट लाउंजेस का एक्सेस कंट्रोल करती है। तो जब आप जाके लाउंज में एक अपना डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड स्वाइप करते हो ना, वहां ध्यान से देखोगे तो ड्रीम फोक्स का लोगो होगा। अब ये कोई रिकमेंडेशन नहीं है, मैं बस बता रहा हूं कि किस तरीके से आप एक industry को इनडायरेक्टली प्ले कर सकते हो। इनफैक्ट ड्रीम फोक्स पे ना मैंने quest dot finology dot in पे एक डिटेल्ड वीडियो भी बनाया है, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। ये वीडियो ना value investing कार्निवल जो हमने किया था उसका पार्ट था, जहां रफली 20 एक्सपर्ट्स ने 20 स्टॉक्स एनालाइज किए थे और मैंने किया था ड्रीम फोक्स को एनालाइज। तो आप quest dot finology dot in पे जाके इस वीडियो को और बाकी एक्सपर्ट्स के 19 अदर वीडियोस को भी एक्सेस कर सकते हो। इस कार्निवल का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, ये industry के बारे में आपको कुछ इंसाइट्स मिली होंगी। This is pranjal kamra signing off, bye bye. अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो लोगों के साथ, दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिएगा और इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलना है। और मैं अज्यूम कर रहा हूं कि अब तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब तो कर ही दिया होगा, अगर नहीं तो कर दो सब्सक्राइब, और अगर सब्सक्राइब किया हुआ है तो बेल आइकन दबा के ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कर देना, ताकि इस तरह के वीडियोस हर हफ्ते तीन वीडियोस मैं बनाने वाला हूं, हर ऑल्टरनेट डे एक वीडियो आपको आएगा, वो वीडियो आपसे मिस नहीं होना चाहिए ना, तो जल्दी से बेल आइकन दबा दीजिए। Bye bye.